लेकिन आप उस तरीके से मोड बना के पुरा हैं कि हमको खरीबना है, परपज बस यही है कि आप लोगों के बीच में एक प्लॉट से रिलेटेट एक डेडिकेटेड जो ब्लॉग है जहां पर हम आपको प्लॉट से रिलेटेट कुछ दिखाएं, यह रोड आपको यहां पर त किस्तों पे भी बहुत साज लोग सोचते हैं कि किस्तों पे भी आप्षन मौजूद हैं, 500 एरिया चाहते हैं 600 चाहते हैं 700 आट सो हजार, 1200, 2000, 5000, 10,000, जितना भी एरिया चाहेंगे यह प्लॉट की जो तीसरी साइट है यह नरायनपूर हाईवे की साइट है और कुछ प्लॉट अभी आज देखने के लिए आएवे थे और प्राइम लोगेशन के प्लॉट्स हैं बहुत सारे लोग चाते हैं कि आगरा एक्सप्रेस्वे की तरफ में अगर आपको प्लॉट मिल यहां पर इस तरीके से आपको प्लॉट मिल जाएंगे प्राइस जो है यहां पंदरा सो रुपे पर स्क्वेट के स्टार्ट होंगे बढ़िया लोकेशन है अगरा एक्सप्रेस्वे से पूरी कनेक्टिविटी है और आप पर प्लॉट मिलेंगे तो हम आज कुछ कुछ है इस ब्लॉट के जडिए बॉलग के जरी के अगरेक्स पर कि लिए ऐसे लिए अधर बहुत सारे प्लाइं बहुत भरी साइड के हैं आनेवले कीचर में बहुत सारा डिवल्पमेंट इदर आना है अगर आप कॉमर्सियल या इस तरीके के बहुत सारे आपको आपसंस चेहें, ब्लॉट्स के या बड़े साइजिस के भी आपको जो भीने चाहिए, अब आप जैसे वेयर हाउसे के लिए लेना चाहते है, रिडिंसियल के लिए लेना चाहते हैं, तो आप इन जोगों के लिए आपको सामने के दिखेगा, और इधर आपको जो साइट है, यह दूरी साइट आपको दिखेगी, लखनो में रिजिदेंसियल के लिए जब आप कम बजेट में खोशते हैं, तो वैसी चीजे जनरली ना के बराबर मिलती हैं, और फ अज की डेट में तोड़ा कम बजेट में मिले, और फ्यूचर में आपको फ्रॉफिट भी हो, तो जैसे ही आपको सामने देख रहे हैं हो, और यह 30 फिट की आपको रोड दिख रही है, यहाँ पे यह पूरी प्लॉट की साइट है, साइजेस आप यहाँ पे किसी भी साइज साइज हम नहीं डाल पाते हैं, लेकिन कोसिस यह होती है कि इस ब्लॉग के जरिया, आपको प्लॉट के बारे में जो प्रिटेल्स हैं वो देने की कोसिस करें, लखना वागरा एक्सप्रेस वे पे जो भी आपको प्लॉट से ही है, में रोड बिलकुल पास में है, उसके बास में यहां पे जो प्लॉटिंग है, वो हुई है, और ऐसे प्लॉट्स जनरल ही क्या होता है कि अगर आप उन्वेस्टमेंट परपस से भी छोड़ना चाहते हैं कि कुछ समय के लिए यहां पे इन्वेस्टमेंट परपस के लिए छोड़ दें, आपका आने वाले फ्यूचर म है, यह मतलब एक काफी जो पूरा बड़ा हाईवे है और लखनौ को इधर आगरा से कनेक्ट करता है, तो उस बीच में अगर डेवलप्मेंट के नजरी से बात करें, फ्यूचर में ग्रोथ के नजरी से बात करें, तो यहां काफी अच्छा आपको रिटर्न इन जोगों पे मिलेगा, आज की डेट में जो रेट हैं हम बता रहे हैं, फ्यूचर में रेट में चेंजेस होंगे, वो अलग की बात है, अगर आप बहुत समय बाद इस वीडियो को देखेंगे, तब तक हो सकता, रेट में जो चेंजेस हैं, वो हो चुके हो, तो उसको आप बात, यह आज की अलग से हम बना देंगे, अभी का जो यह सिंगल सिंगल है, तो हम आपको पुछलों बिखा रहे हैं, अभी हम कुछ से हैं, और इधर भी कुछ प्लोट के जो साइट है, उनको भी देख लेते हैं, और तो कि अगर मोहान रोड और इधर आपका निव और इन रोड इस तर आपका लखनो आगरा एक्स्प्रेस में कि आसपास में अगर आपको प्लोट चाहिए, तो बहुत सारे ओप्संस अने पर रहे हैं, लेकि एक चीज़ आपको यह समझने पड़ेगी कि जिधर भी आपको प्लोट लेना है, इंवेश्टम परपस और रेजिवेंसियन परपस ह आप पहले से डिसाइट करने कि आपको इस इसी एरिया में हम को लेना है, क्या है कि आप अपनी सुविधा के अनुसार उन्हीं जवहों पर प्लोट लें, जहां आपके लिए रिचेबल हो, जहां उसे आपको कोई दिकत ना होती है, इंवेश्मेंट परपस के लिए ले सकत आपके लगारा एक्सप्रस में के दिखाएं और जो दोनों साइटे थी है, तो महां आजपास में और भी आप लोट से आएंगे, और भी मिलेंगे, लें क्या है कि आप ये सोच गया है, कि हमको लगनोवागरा एक्सप्रस में पेगी जहींगे, ताब आपको जल्दी ब्लो आपके लगनों के आजपास के आज मैं पून एरियास को दिखा रहा हूं जहां आने वाले दो दीव चाल पास सालों में चालों में चालों में है, फूचर में पहनने का मतब यह है, डिवलप्मेंट हो है, वो अपनावती देगी से आए, और वो इस तरीके से आप इन्वेस कर सकते हैं, यह प्लॉट की जो तीसरी साइट है, यह नरायनपूर हाइवे की साइट है, और इधर नरायनपूर हाइवे आप सामने हाइवे चलता हुआ देख रहे होंगे, यहां से मातर 50 मिलेंटर की डिस्टेंस पे आपको हाइवे मिलेगा, और पूरा गेटर सोसाइटी जैसे यह तूरी क्लॉट की साइट आपको दिख रही होगी, रोड जैसे इस तरह आप देख رहे हैं, यह तीन साइजर की रोडे है, 28 पिंटी बिट है, 30 पिंट है, और 30 पिंटी रोड है, इस तरीके से पूरी तरीके से यह नते यह थे सामने, यहां से यह फाजेंस की यह चाहते हैं कि futuristic तरीके की site आपको मिले तो उस तरीके से यह आपको यहाँ पर मिलेगी और सबसे नजदीक वाली जो बात है तो मोहान रोड से जब आप यह नरायनपूर highway मैं बता देता हूं कहां पर है नरायनपूर highway जो बोलते हैं यह मोहान से आपको कानपूर रोड को कनेक्ट करने का काम करता है इस रोड को पूरा नराणपूर हाइवे बोलते हैं नराणपूर हाइवे के जस्ट पैरलल में एक किलोमेटर के पैरलल में आपकी आउटर रिंग रोड जो है वह एक किलोमेटर के पैरलल में लगभग लगभग आपको अगर आप कानपूर की तरफ के डाहिने वाले हैं आप लेके छोड़ना चाहते हैं कम बजट में और चाहते हैं कि फ्यूचर में बढ़िया ग्रोथ मिले तो यहां पे आप कंसीडर कर सकते हैं आपको रोड वगरा यह सारी जो है आपको बनाके आपको पूरी मिलेगी चेंट पौदे ग्री तरी लगा के यहां पिसने मिले मिल जाएगी कि बहुत तरी-सम्म ए इवा इसमें एक चलो एक हजार स्क्यर के आजब पर तो रोड वगेरा इस तरीके से सारा काम आपको हुआ है और प्राइस भी क्या है कि प्राइस भी बहुत जैन्मिन प्राइस में आज की देट में मिल रहा है क्योंकि सहर के अंदर में जब आप चाहते हैं कि प्लॉट लेके छोड़ना है इंवेस्टमेंट परपस से तो कम बज है आपको साढ़े बारा सो रुपे पर इस टेर फिट में यहां पर आपको प्लॉट मिल जाएंगे तो हमने जो यह ओप्शन्स आपको दिखाएं हैं अग्रा एक्सप्रेस वे मोहान रोट यह कुछ हमने प्लॉट की आपको साइटें दिखाई हैं तो ऐसा नहीं है कि केवल और ऑप्शन भी दिखवा दिये जाएंगे लेकिन चीज है कि आपका बजट जो है उस तरीके का होना चाहिए इस रोड पे हमारे पास कुछ आप्शन्स जो हमने रानाटपूर हाइवे पर यह प्राइम लोकेशन की साइट है हमने आपको बताया कि इसमें इस तरीके से डि जो आएं कि हमको खरीबना है तो फिर हम आपके लिए उस तरीके के आप्शन्स तरीके से आपको दिखाने का मकसद यह भी है कि आपको एक ही वीडियो के जरिए कई सारे आप्शन्स हम दिखा दें और जो बेसिक सारी चीजें है जैसे बेसिक एमनेटीज में अभी यहाँ इस तरीके से डेवलप में नहीं हो रखा है धीमे धीमे डेवलप होगा तो फिचरिस्टिक साइट इस बात का आप जियान रखी होगा जैसे यहां पर हम आप्शन्स बता रहे थे सास्ते प्लॉट में तो यह जैसा यह रूट से एक ससाइटी के बाहर आप कुछ प्लॉट तो इधर आपको सस्ते में मिल जाएंगे यहां पर आपको प्लॉट के जो डेएंगे अब माने चलो शाड़े साथ सो रूपय के रिट में प्लॉट मिल जाएंगे तो इस मतब आप्शन्स है और किस तरीके की सुसाइटी है किस तरीके की कालूनी है उस हिसाब से आपको प् जिए यह वह वह अधे नहीं के आज़ कर चलो में बश्यान के लिए बहुत जाए जे दोहजार बैसेर के को कि और भी तो आपको जो थिल्गेल के में जिए हाद है तो इसी नरायनपुर हाइवे पे प्रॉट चाहिए बहुत ही कम रेट में आपका बजट बहुत ही कम है इन इंवेस्टमेंट परपस से डाल कि आपको ले लेना है तो यह पीछे का जो पूरा हिस्सा देख रहे हैं वह बाउंडरी सामने से वह जो बाउंडरी है उस तरफ जो लेखे और इस तरफ पीछे तक तो इसमें आपको फ्लॉट मिल जाएंगे साइज यहां पर कोई बाउंडरी सन नहीं है और किस्तों पर भी बहुत साथ लोग सोचते हैं किस्तों पर मिल जाए तो किस्तों पर भी ऑप्शन मौजूद है उसके लिए एक बार फोन कर लेंगे बात कर लेंगे दो नहीं किस तरीके की आप्शन से और इसमें जो प्राइस है बहुत ही कम प्राइस कम्स में है 570 पर स्क्यर फिर्ट के रेट में यहां पर आपको प्लॉट जो है 700 रुपय में मिल जाएंगे में रोट से बिलकुल नजदीक में हैं और अगर आप 500 एरिया चाहते हैं 600 चाहते हैं 700 चाहते हैं 800 वारा सो दो हजार पांच हजार दस हजार जितना भी एरिया चाहेंगे उस हिसाब से आपको प्लॉट मिल जाएगा मैं पहली चीज यह कह रहा हूँ कि जो यह पूरे प्लॉट है वो इन्वेस्टमेंट परपस से आप लेके डाल दीजिए और बिलकुल नरानपुर हाईवे के पास में हैं तो फ्यूचर में आपको अगर अच्छा रिटर्न चाहिए होगा तो वो आपको मिल जाएगा प्राइस साथ सो रुपे पर स्केर फिट तो आज हमने अपको बहुत सारे प्लॉट्स के जो साइट्स हैं जो जगहें हैं वो दिखाई हैं और होफुली आप को यह सारे वीडियो पसंद आये होंगे हमने चार पांस साइटे तो आपको ऐसे दिखाई हैं तो अगर आप मु देरियाज में प्लॉट्स है तो उसके लिए प्रॉपर मैंने वीडियो बनाया था बाकी अगर आपको सहर के अंदर में आज की डेट में तुरंद घर रहने वाले प्लॉट्स है तो वो तो अलवेबल रहते ही हैं उसके तो रेट जो हैं थोड़ा ज्यादा होते हैं लेकिन के निहां पर आपके लिए ओप्संस कम बजट के लिए हमने आपको आप्संस बहुत सारे अभी तक दिये अभी तक हुने जितने भी आपको आज के इस वीडियो में दिखाएं सबकी जो कनेक्टिविटी है वो बहुत अच्छी है मतलब आप किसी भी एरिया में जाना चाहते हैं रखनाओं की तो उसके लिए आपको बहुत दूर नहीं जाना के हाईवे बहुत दूर है चाहे अग तो आट उसके बिल्कुल नज्दी के सारे आपको अपे दिखाएं उस नजरे से के जारिये से प्रोज के लिए से प्राइज के लीए प्रेस्ट से जहां पे आपको अने वले रही है इमनेटी जो को अच्छ रहना भी चांटे हैं तो आप रहे सकते हैं तो अगर आज का यह वीडियो आपको पुरो को समय है तो ज्यादा से लोगों को सहर करो लगनों में जिसको भी अगर प्लॉट की रिक्वार्मेंट है के तो मैं आपके जानने वालों में तो उनको यह झाल जो झाल